वीडियो छोटा सा होने वाला है लेकिन बहुत ख़ास होने वाला है, इसलिए वीडियो को कंप्लीट देखते रहिए। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हमारे पास आप देख सकते हैं ये है pcb, ये पीसी बोर्ड है जो कि स्प्लिट एयर कंडीशनर में इंडोर में लगा होता है। नॉन इन्वर्टर एयर कंडीशनर का ये pcb है। इसके बारे में आज हम डिटेल्स में जानने वाले हैं कि यह pcb काम कैसे करता है, आप इस pcb को चेक कैसे कर सकते हैं। सिर्फ बताऊंगा, प्रैक्टिकल इसमें मैं करके नहीं दिखाऊंगा क्योंकि मेरे पास ये वायर नहीं है अभी न्यूट्रल फेस देने के लिए, लेकिन मैं आपको पता है कि अगर मैं बता दूंगा ये प्रैक्टिकल से कम नहीं होगा, इसलिए वीडियो को कंप्लीट देखते रहिए। और उससे पहले मैं बताना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक Amresh11 Tech चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप नए विजिट किए हैं हमारे चैनल पे, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर लें ताकि जितनी भी वीडियो मैं आप बनाऊं नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए और वीडियो को देख पाएँ सबसे पहले। तो यहाँ पर नॉर्मली क्या चेक करना होता है इस pcb में, ये pcb करता क्या है कि इंडोर में फ़ैन जो ब्लोअर मोटर लगा होता है, ब्लो-, ब्लोअर मोटर को रन करवाने के लिए और आउटडोर को, आउटडोर के कंप्रेसर को रन करवाने के लिए ये मदद करता है कि ऑटोमेटिक कभी-कभी होता है क्या है कि जब रूम में कूलिंग ज़्यादा हो जाती है, रूम में कूलिंग हो जाती है कंप्लीट, तो ये क्या करता है pcb ही, pcb क्या करता है कि आउटडोर को बंद कर देता है। इसको पता चल जाता है और ये सप्लाई कट कर देता है आउटडोर का। और जब, और जब रूम में वापस से गर्मी हो जाती है, वापस से गर्मी जब रूम में होगी तो इसको सिग्नल मिलेगा और यह क्या करेगा कि आउटडोर को वापस से स्टार्ट कर देगा। तो इसी तरह से यह काम करता है। और काम कैसे करता है, इसमें देखिए अलग-अलग कंपोनेंट लगे हुए हैं, अलग-अलग पार्ट इसमें लगे हुए हैं, अलग-अलग पार्ट के अलग-अलग काम होते हैं। यह भी जानना बहुत ज़रूरी है, तभी आप pcb को चेक कर पाएंगे। pcb इस तरह से अंदर लगा होता है इंडोर में। सप्लाई इसकी कहाँ कहाँ दी जाती है उसे तो पता है, सिंगल फेस में, सिंगल फेस एयर कंडीशनर में से सिंगल फेस ही दिया जाता है, एक न्यूट्रल और एक फेस। न्यूट्रल फेस कहाँ दिया जाएगा इसमें, यह pcb में वो जो दो वायर जाता है ना इंडोर के लिए, वो दो वायर इसी pcb में ही जाता है। और pcb में कहाँ कहाँ वायर लगाएंगे ये जानना ज़रूरी है। pcb जो सिंगल फेस का होता है, सिंगल फेस इंडोर तो लगभग सिंगल फेस के ही होते हैं, सिंगल फेस, तो उसमें न्यूट्रल फेस कहाँ दिया जाएगा। सबसे पहले इंडोर में सप्लाई आएगी यानी कि pcb में आएगी और यहीं से निकल करके वापस आउटडोर को जाएगी न्यूट्रल और फेस, एक कमांड लाइन और एक न्यूट्रल आउटडोर को जाएगी, जो कि आउटडोर, आउटडोर तब स्टार्ट होगा। अब देखिए इसमें सप्लाई कहाँ कहाँ दी जाती है। एक सप्लाई यहाँ पे आप दे, मैं दिखाना चाहूँगा नज़दीक से, यहाँ पे देखिए न्यूट्रल, न्यूट्रल वन, न्यूट्रल टू लिखा हुआ है। यहाँ पे एक किसी एक में देंगे, यहाँ पे एक सप्लाई न्यूट्रल यहाँ पे देंगे और एक सप्लाई लाइन यहाँ पे देंगे रिले में। ये रिले आप देख सकते हैं, रिले में दो पॉइंट है, एक एक से इनपुट होता है और एक से आउटपुट होता है। तो यहाँ पे दो सप्लाई हम देते हैं, एक न्यूट्रल और एक लाइन यहाँ पे रिले में। अब देखिए यहाँ पर कभी-कभी होता क्या है कि रिले में कुछ लोग कहते हैं कि अगर रिले में हम गलत सप्लाई दे दें, मानिए कि इनपुट की जगह हम आउटपुट दे दें तो क्या होगा। इनपुट की जगह अगर आप आउटपुट दे देते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, उसमें कुछ ख़राब होने वाला नहीं है, लेकिन बस स्टार्ट नहीं होगा। जैसे इंडोर में जब सप्लाई पहुंचती है तो उसमें बीप टोन एक छोटा सा बीप लगा होता है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये है ओ साउंड, ये साउंड है, यहाँ से बीप करके साउंड आता है, हर एक pcb में लगा होता है ये। यहाँ से पीप ऐसे करके साउंड आता है तो समझ जाते हैं कि इंडोर हमारा, इंडोर में सप्लाई पहुँच चुकी है। अगर यही सप्लाई हम गलत देते हैं, इनपुट की जगह आउटपुट हम दे देते हैं, आउटपुट की जगह इनपुट हम गलत यहाँ पे दे देते हैं तो स्टार्ट नहीं होगा। न्यूट्रल तो हर तो ये तो पता ही है, न्यूट्रल दोनों पॉइंट एक साथ में है। मैं पीछे से दिखाना चाहूँगा, ये न्यूट्रल के पॉइंट है, दोनों एक साथ में जुड़े हुए हैं, यानी ये या, या तो न्यूट्रल इसमें दें या तो न्यूट्रल इसमें दें, दोनों सप्लाई एक है, यहाँ पे जुड़ा हुआ है दोनों आपस में, तो यहाँ पर दे देंगे तो ये क्या होगा कि ऑन हो जाएगा। ऑन होने के दो मिनट के बाद, कभी दो मिनट लगता है, दो मिनट कुछ सेकंड के आसपास में टाइम लगता है इसको आउटपुट सप्लाई निकालने में। अब इनपुट हमने न्यूट्रल और फेस यहाँ पे दिया, अब आउटपुट सप्लाई दूसरी पॉइंट से, दूसरी पॉइंट से जो निकलता है वो सीधा कंप्रेसर के, जो सी लिखा होता है कंप्रेसर के, कंप्रेसर के लिए जाता है। कमांड लाइन यहीं से निकलता है रिले से, रिले से ही कमांड लाइन निकलता है। फिर भी देखिए जो मैं बता रहा हूँ आपको कहीं भी कंफ्यूजन हो तो आप बेझिझक तुरंत पूछ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई तुरंत देने की कोशिश करूँगा। एक इनपुट यहाँ पे देंगे, एक आउटपुट देंगे। ये तो हो गया हमारा कंप्रेसर का सप्लाई जो निकलता है। pcb तो हमारा ऑन हो गया, अगर गलत सप्लाई देंगे तो विप नहीं बजेगा और pcb स्टार्ट नहीं होगा, तो समझ जाएंगे कि रिले में हमने गलत पॉइंट दिया है। उसके बाद यहाँ से निकाल करके दूसरी पॉइंट में लगा देंगे, स्टार्ट हो जाएगा, pcb ऑन हो जाएगा, इंडोर चल पड़ेगा और आउटडोर को सप्लाई निकाल देगा दो मिनट के, दो मिनट के बाद। अब ये तो हो गया कि कंप्रेसर के लिए सप्लाई यहाँ से निकल गया। अब बाकी बचता है कि आउटडोर में हमारा क्या लगा होता है, एक फ़ैन मोटर लगा होता है और एक हमारा फोर वे वाल्व लगा होता है। तो यहाँ पे मैं आपको दिखाऊंगा, इसमें लिखा हुआ है, यहाँ पे देखिए फ़ैन के लिए लिखा हुआ है, और फोर वे वाल्व के लिए लिखा, लिखा हुआ है। दो रिले है और दो आउटपुट सप्लाई के लिए यहाँ पे पॉइंट दिया गया है, शायद आप देख पा रहे होंगे। हाँ, आउटडोर फैन लिखा हुआ है और फोर वे वाल्व लिखा हुआ है। और तीसरा पॉइंट छोड़ा गया है कि कुछ और अगर कोई, कोई और पार्ट चलाना चाहते हैं आउटडोर में तो ये तीसरा पॉइंट छोड़ा गया है, कंपनी ने यहाँ पे नहीं दिया है, क्योंकि कंपनी ने इस pcb के साथ में एक आउटडोर का फ़ैन मोटर और एक फोर वे वाल्व रन करवाने के लिए दो रिले सिर्फ दिया गया है। एक ये बड़ा वाला रिले, ये तो कंप्रेसर के लिए हो गया, ये छोटा छोटा रिले है एक फोर वे वाल्व के लिए हो गया, और एक जो हमारा है ये फ़ैन आउटडोर फ़ैन मोटर के लिए है। अगर यह रिले ख़राब होता है तो आउटडोर का फ़ैन मोटर नहीं चलेगा। तो इसे चेक करने के लिए आप कंटिन्यूटी, आप जो क्लेमीटर होता है, क्लेमीटर से आप चेक कर सकते हैं कि यहाँ पर एक सप्लाई आ रही है कि नहीं आ रही है। एक तो न्यूट्रल पर रखेंगे यहाँ पे, दूसरा प्राड यहाँ पे रखेंगे तो यहाँ पर 220 का करंट बताएगा। तो समझ जाइए कि यहाँ से आउटपुट सप्लाई निकाल रहा है, मोटर में ख़राबी है। अगर यहाँ पर आउटपुट सप्लाई नहीं निकाल रहा है तो समझ जाइए कि ये रिले ख़राब है, इस pcb में फॉल्ट है। ये हो गया। अब इसके बाद ना यहाँ पे देखिए ये पॉइंट दिया गया है, ये किस लिए है। यह जो पॉइंट है ना, यहाँ पर जैक लगता है, जो ब्लोअर मोटर का है जैक यहाँ पर लगता है। यहाँ पे भी स्पीड दिया गया है, हाई, मीडियम, लो, न्यूट्रल और फैन। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर अलग अलग पॉइंट, तीन स्पीड, थ्री स्पीड का है ये मोटर, हाई, मीडियम, लो, उसके बाद फैन, उसके बाद यहाँ पर न्यूट्रल, एक न्यूट्रल है। ये रिले यहाँ पर तीन रिले है, तीन स्पीड के लिए तीन रिले है यहाँ पर, तीनों रिले जो कि काम करता है इंडोर ब्लोअर मोटर को रन करवाने के लिए। ये हो गया। और बाकी इसमें देखिए एक चीज़ है, यहाँ पर सेंसर लगाने के लिए यहाँ पे लिखा हुआ है इंडोर, यहाँ पर सेंसर लिखा हुआ है कॉइल सेंसर, एक में यहाँ पर रूम टेम्परेचर सेंसर, ये सफ़ेद वाले में रूम टेम्परेचर सेंसर लगेगा और पीला वाले में कॉइल सेंसर लगेगा। ये दोनों देखिए, दोनों जगह है सेंसर लगाने के लिए। यहाँ पर अगर आप pcb चेक करते हैं, pcb, अब हम बात करते हैं कि सप्लाई ये तो हमारा हो गया। पीछे के साइड में इस तरह से प्रिंटिंग होता है, आप देख सकते हैं हाई वोल्टेज एरिया है ये बड़ा बड़ा, और ये लो वोल्टेज एरिया है जो कि डीसी में डीसी में कन्वर्ट हो जाता है। और वो जो रिले को सप्लाई मिलती है ना, ये 12 वोल्ट डीसी करंट मिलता है, 12 वोल्ट। इनपुट, एक इनपुट देते हैं, एक आउटपुट से निकाल लेते हैं, 220 का करंट होता है। लेकिन रिले को ऑन करने के लिए जो रिले इस तरह से टच होता है तब आउटपुट सप्लाई निकालता है, यानी कि कंप्रेसर को सप्लाई निकालता है, वो रिले में लगा होता है। और रिले को ऑन करने के लिए इसमें 12 वोल्ट का डीसी करंट दिया जाता है।
ये हो गया। और यहाँ पर देखिए, यहाँ पर लगा हुआ है ना, ये इसमें दो पॉइंट दिया गया है, दो, लेकिन सिर्फ एक का ही काम होता है, डिस्प्ले को चलाने के लिए ये यहाँ पर दिया जाता है डिस्प्ले को। तो इस तरह से ये pcb होता है। अब इसे चेक कैसे करना है यह भी समझ लीजिए कि चेक कैसे करना है। अच्छा, एक चीज़ और मैंने नहीं बताया आपको, ये होता है, ये यहाँ पर देखिए तीन पॉइंट है, तीन जैक लगाने का जगह है, सिर्फ यहाँ पर दो ही जैक है, एक तो ये दोनों डिस्प्ले का है, कहीं भी लगा सकते हैं, या तो इसमें या तो इसमें। अगर दो डिस्प्ले आपको शो करवाना है तो दोनों आप लगा सकते हैं। और ये तीसरा ये जो पॉइंट है ना, ये हमारा जो स्विंग मोटर है होता है, स्विंग मोटर को रन करवाने के लिए ये जैक है, यहाँ पर लगाया जाता है। इसमें तो कुछ लिखा नहीं है, लेकिन ये जैक होता है स्विंग मोटर को चलाने के लिए। इसमें ये लगा होता है, ट्रांसफार्मर लगा होता है जो एसी से डीसी में कन्वर्ट कराता है, और कुछ छोटे-छोटे पॉइंट लगे हुए हैं। इतनी जानकारी तो मुझे भी नहीं है pcb का, लेकिन हाँ इतनी जानकारी है कि pcb में अगर रिले ख़राब होता है या फिर कोई और कंपोनेंट जो बड़ा-बड़ा ख़राब होता है, उसे हम चेंज करके रिपेयर कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। इसके रिले चेंज करने के लिए ज़्यादातर pcb में ख़राब क्या होता है कि रिले ही ख़राब होता है। रिले अगर ख़राब हुआ तो उसमें क्या होता है कि कभी-कभी ऐसा भी होता है कि आउटडोर लगातार चलता रहता है कंप्रेसर। अगर हम रिमोट से एसी को बंद कर देते हैं, बंद करने के बाद भी कंप्रेसर लगातार चलता रहता है, कंप्रेसर नहीं बंद होता है। तो इसमें क्या होता है कि ये रिले ख़राब होता है। रिले रिले को चेंज कैसे किया जाता है, ऑलरेडी मैं वीडियो बना चुका हूँ प्रैक्टिकल कि कैसे चेंज किया जाता है। बहुत ही आसानी से उसे देख करके आप सीख सकते हैं कि रिले को कैसे चेंज किया जाता है। रिले के पीछे चार पॉइंट होते हैं, एक, दो, तीन और चार। ये चारों पॉइंट हमें सोल्डिंग आयरन से इसे निकाल देना है। निकालने के बाद रिले को बाहर निकाल लेना है। वापस से नया रिले, इसका पॉइंट ऐसा नहीं है कि आप उल्टा लगाएंगे, उल्टा सीधा देखने की ज़रूरत नहीं है इसमें, इस रिले में, क्योंकि उस रिले जो होता है उसी घाट पे, उसी होल में बैठेगा जहाँ पे बैठना चाहिए उसे, गलत नहीं बैठेगा कभी भी ये रिले। तो यहाँ पर बेफिक्र होने कर आप लगा के उसके बाद सोल्डिंग आयरन से इसे आप सोल्ड कर दें, बस इतना सा है इसमें। अब इसे चेक कैसे करना है, मानिए कि अगर आप चेक करना चाहते हैं और सिस्टम में लगा हुआ है तो चेक कैसे करेंगे कि हमारा रिले ख़राब है या फिर pcb में फॉल्ट है या फिर क्या प्रॉब्लम है। तो यहाँ पर न्यूट्रल और लाइन सप्लाई तो रहती है, एक कंप्रेसर वाला जो सब आउटपुट है, आउटपुट आप यहाँ पर ना एक न्यूट्रल पर रखेंगे, एक आउटपुट पर रखेंगे। तो यहाँ पर 220 का करंट अगर आ रहा है, यानी कि रिले आउटपुट सप्लाई तीन मिनट के बाद दे दिया, ठीक, समझिए ध्यान से, तीन मिनट के बाद अगर आउटपुट सप्लाई दे दिया या pcb रिले, तो यहाँ पर आउटपुट सप्लाई पर 220 का करंट आना चाहिए।
एक न्यूट्रल पर रखेंगे, यहाँ न्यूट्रल पर रखेंगे, एक आउटपुट पर रखेंगे। पहले इनपुट पर रखेंगे, इनपुट पर करंट तो आएगा ही आएगा क्योंकि इनपुट सही है। आउटपुट पे निकल रहा है कि नहीं निकल रहा है ये देखना है। आउटपुट पे अगर नहीं निकल रहा है, आप चेक किए 220 का करंट नहीं आ रहा है, तो यहीं पर उठा करके बगल में देखिए कि इनपुट आ रहा है कि नहीं आ रहा है। इनपुट भी नहीं आ रहा है तो आप मेन सप्लाई चेक करिए कि मेन सप्लाई ही में ही प्रॉब्लम है कि pcb में नहीं पहुंच रहा है। अगर इनपुट सप्लाई यहाँ पर पहुंच रहा है 220 का करंट, आउटपुट सप्लाई नहीं दे रहा है, तो समझिए ये रिले ख़राब है, रिले आप चेंज कर लीजिए। अगर कंप्रेसर लगातार चल रहा है, कंप्रेसर बंद नहीं हो रहा है, तो भी ये रिले ख़राब है, रिले आप चेंज कर लीजिए। तो आउटपुट सप्लाई अगर निकाल रहा है तो फिर आउटडोर में चेक करेंगे कि आउटडोर का कंप्रेसर क्यों नहीं चल रहा है। आउटपुट सप्लाई नहीं निकाल रहा है तो pcb में रिले में प्रॉब्लम है। तो इस तरह से आप चेक कर सकते हैं। और इसमें देखिए और एक चीज़ है ना, सेंसर, अगर आप pcb बाहर निकाल करके चेक कर रहे हैं, अगर दोनों सेंसर लगा होगा तभी आउटपुट सप्लाई देगा। ये भी समझ लीजिए कि दोनों सेंसर, रूम टेम्परेचर सेंसर और कॉइल सेंसर। अब कुछ लोग होते हैं कि डिस्प्ले, रिमोट ही तेज सब कुछ निकाल करके ले जाते हैं। आउटपुट सप्लाई चेक करने के लिए सिर्फ दो सेंसर की ज़रूरत है। यहाँ पर दो sensor, Indo room temperature sensor और कॉइल सेंसर, ये दोनों लगा देंगे ना तो ये आउटपुट सप्लाई दे देगा। यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं 220 का करंट। लेकिन कुछ लोग होते हैं रिमोट और डिस्प्ले पूरा पैनल ही निकाल करके ले जाते हैं रिपेयर करवाने के लिए। सिर्फ pcb ही निकाल लो काफ़ी है, और दो सेंसर लेकिन होने चाहिए, दो सेंसर, क्योंकि बिना सेंसर के आउटपुट सप्लाई नहीं निकालेगा pcb कभी भी। तो ये है कुछ pcb की जानकारी। मुझे लगता है कि आप समझ गए होंगे, आपको पसंद आया होगा वीडियो, आपके लिए यूजफुल रहा होगा। फिर भी इसको लेकर के आपके अंदर कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेश्चन है तो बेझिझक आप मुझसे पूछ सकते हैं, मैं उसका आंसर जल्द से जल्द देने की कोशिश करूंगा। तो ये छोटा सा वीडियो था, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। लास्ट में फिर से बताना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक Amresh11 Tech channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन है, उसे दबाकर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारे आने वाली न्यू वीडियो को नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। क्योंकि दोस्तों हम आपके लिए ऐसे यूजफुल वीडियो हमेशा लेकर के आते रहते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही था, अगली वीडियो में फिर जल्दी मिलते हैं एक नया टॉपिक के साथ।